घर की याद आती है तो मैं हमेशा उनके कंदे पर हाथ रखके कहती हूँ कि मैं आपकी बेटी हूँ, बेटी मालो चाए बहु मालो आप देख रहे हैं, जबारे का भी आयुजन है, बाकी वहरी व्रद्धा आस्रम में देखने को मिले आया है, तो ये बाकी वहरी आस्रम की सफल पहले है, और हमारे साथ जुड़ रही है, संचाल का स्रीमती सीमा चुरासिया जी, आपकी जनवा बिलकुल सर्फ, आपका भी अंतरन कर रहे हूं आस्रम का, तो सुधी करण के हिसाब से मैंने ये सारे पाठ रखे हुए, हलाकि नौर्दुर्गा पाठ तो वहां भी होता था पुरानी वाली बिल्डिंग में, लेकि सुन्दर कंड का आयोजन मैंने यहीं किया है, सीमा चुरासिया किस तरीके से आप द के लाएं पाठ तो व即 क्लांग थे, टो पिता जी पिखलं हुए थे रहे तो मैं बहुत हम इन की सेवा करती ती लेकिन मैं देखती थी, कि भाई लोग उनकी सेवा नहीं करते हैं तो मुझे उस टाइम बड़ा कश्ट होता था और मैं ये सोचती थी कि मेरी साधी जहां होगी मैं अपने साथ ससुर की पूरी शेवा भाव से सेवा करूँगी लेकि नितिफा के हुआ कि मेरी फैमली ने मेरा सायोग किया और मैं ये ब्रधासरम लाने में सफल होगी क्योंकि मुझे तो सेवा भाव बहुत अच्छा लगता है सीमा चौराज जी आप दभू नगर की एक बहु है तो बहु होते हुगे आपको भागदोर करने होती है अधिकारियों के बीच मिलना जूलना रहता होगा सामाज के बीच में जाना पड़ता है तो किस तरीके से अपने आपको मैसुस करते हैं मैं हमेशा अपनी मर्यादा में रहती हूँ मुझे किसी से भी बात करने में कोई हिचक नहीं लगती है क्योंकि मेरा भाव ही सोतंत्र भाव है मेरा अंदर कहीं कोई छलकपट है नहीं है तो मेरे लिए तो सभी मेरी भाई और बेहन की बराबर है आपके सास सचुर न हम कभी आपको इस पर इत्राज किया नहीं आज मैं उनिवी की बदौल अपने सास साफुर की बदौल थि आज में इस सीड़ी पर हूं मेरी सास तो आपके ब्रदधा आसरम का जो नियमा वली है जो आपके दिन भर का जो आपकी बुह है किस तरीके से मैं इसको अपने परिवार के तरीके से देखती हूं मैं यहां पर ड्यूटी के हिसाफ से बिलकुल नहीं आती हूं मैं 24 गंटे यहां अभी लेविल रहती हूं जब भी यहां ब्रद्धों को यहां मेरे इस्टाप को मेरी आवश्चिकता पड़ती है तो मैं तुरूंत हाजिर हो जाती हूं क्या सोडूल है आपके सेडूल हमारा यह है की हम यहां पर नौवजह आ जाते हैं सुबा क्यूंकि अभी तक मेरी यहीं सेवा रहती है ना मैं घर जाती हूं ना मेरा कहीं कोई आना जाना है मैं पूरा समय अपने अपने ब्रधास्रम में डेते हूं मेरे उपार आरोप भी लगेंगे। प्रत्यारोप भी लगेंगे। हर सवाल का जवाब भी होता है। और मैं तो ये जानती हूँ किजिसमें कोई बात होती है। इसलिए उसकी कोई बात होती है। क्योंकि लोग मेरे बारे में बात करते हैं, तो सवभाब है कि मुझे में कुछ ऐसा होगा, लेकिन रही आस्रम की बात, तो लोगों का ये जो कहना है, मैं तो ये चाहती हूँ, वो प्रक्टिकली आके देखने, कि ये आस्रम में क्या आता है, क्या नहीं आता है, मेरे अधकार मेरे और सामने बेठे हैं, उन्होंने भी आपको बताया, आज ये भी जो हमारा कारीकरम हुआ है, ये पूरा समित्भी के सहयोग से ही हुआ है, ना कि सासन के सहयोग से। जब कभी आरोब लगते हैं वद्धासरम पर तो आपका मन कहीं न कहीं आपको लगता है कि हम अच्छे काम कर रहे हैं लोगों दवारा में इस तरीके कम नई मुझे डर कभी नहीं लगता क्योंकि साच को आच नहीं होती है लोग कहते रहते हैं अब एक कांज से सुनती हूँ कि अपने वाता पिता की यदि वो शेवा करें तो सायद यहां बरधा आस्रम की आ वस्सक्तित ना पड़े और लोग कहते हैं कि बैटी अच्छा का नीव का मेसीज है ज़ी बैटी जो आपने कुश्चन किया है बेटे भी अब बहु के साथ पूरे लो पूरे लोग कहते है न हमारी बहु खराब है तो उसमें बेटे काई भी कहीं न कहीं सायोग होता है क्योंकि आज तक मैंने नहीं सुना कि कोई साधी से पहले अपने माबाप से अलग हुआ, साधी के बाद ही क्यों अलग होता है, तो उसमें कहीं न कहीं बेटे का भी हलका सहाथ तो है, यदि बेटा चाहे तो बहु की इतनी हिम्मत नहीं है कि माबाप से कुछ गलत तरीके से बेवहर कर सके, बहु को दोसी मानती है, दोनों को दोसी मान सकती सास है तो वह बहू नहीं बन सकती तो मैं तो यह चाहती हूँ कि अपने बेटा और बेटियों को संसकार दे तो यह सारी नौबत आने वाली बिलकुल नहीं है कहीं भी यह नौबत नहीं आएगी तो इस समय बांके विहारी व्रद्धा आस्रम की संचाल का स्रीमती सीमा च आती है तो किस तरीके से आप उनके दर्द को समालती है जब उनको घर की याद आती है तो मैं हमेशा उनके कंदे पर हाथ रखके कहती हूं कि मैं आपकी बेटी हूं बेटी मालो चाहे बहू मालो और हमारे ब्रद घर जाने के लिए तैयारी नहीं होते हैं इसलिए मैं तो य रहा हैं आपके क्या कहना चाहते हैं कमेंड बॉक्स में लिखिए गा और आपकी जनादा लानीच की ऐसी इंट्रिव्यू से आप प्रेरत होते हैं तो शेयर कीजिए क्यूंकि निश्चेत रूप से जिस तरीके से आज घर में जो बेटा और बेटी है अपना फर्ज से कहीं भ